दोस्तों, अगर आपको आपके फ़ोन में भी इस टाइप की प्रॉब्लम आ रही है, आप देख सकते हैं स्क्रीन जो है वो पूरी ब्लैक एंड वाइट हो चुकी है, ठीक है। हम कुछ भी कर रहे हैं या फिर यहाँ पर कंट्रोल सेंटर ओपन कर रहे हैं, सब ब्लैक एंड वाइट में दिख रहा है। तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सही करेंगे ताकि आपकी स्क्रीन जैसी स्टैंडर्ड नॉर्मल दिखती थी वैसी दिखने लगे। इसके लिए आपको क्या करना है, कुछ दो तीन चीज़ें हम आपको बता रहे हैं, आपको चेक कर लेना है। सबसे पहले तो आप जाएंगे अपने फ़ोन की सेटिंग्स में, ओके। सेटिंग्स में जाते ही इस टाइप का इंटरफेस मिल जाएगा। यहाँ पर आपको नीचे की ओर स्क्रॉल करना है और आपको एक ऑप्शन देखना, कोई भी android phone आप यूज कर रहे हो आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा digital wellbeing and parental controls का। आपको इस पर क्लिक कर लेना है, अगर ना मिले तो आप ऊपर लिख करके सर्च कर लीजिएगा, ओके। इस पर क्लिक करिए, क्लिक करते ही इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। अब यहाँ पर करना है आपको नीचे की ओर स्क्रॉल, तो आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा बेड टाइम मोड का। तो आपके में हो सकता है ये ऑन हो तभी आपको इस टाइप से दिख रहा है, जैसे यहाँ पे ऑन लिखा है। आप इस पे क्लिक करिए, क्लिक करेंगे तो आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा टर्न ऑफ फॉर नाउ। तो आप इस पे अगर क्लिक कर देंगे तो ये आपका बंद तो हो जाएगा अभी के लिए, आपकी स्क्रीन सही हो जाएगी। बट अगर आप बेड टाइम मोड लगाते हैं किसी पर्टिकुलर टाइम में, आप चाहते हैं कि बेड टाइम मोड तो लग जाए but screen black and white ना हो, तो आप यहाँ पे कस्टमाइज पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे ग्रे स्केल को बंद कर देंगे। देखिए जैसे ही हमने बंद किया तो हमारा जो स्क्रीन है वो पूरी नॉर्मल तरीके से हो गई, ब्लैक एंड वाइट हट गया। बट अगर आपके में ये बेड टाइम मोड नहीं लगा है तब भी आपको grey black and white screen दिखा रही है, तो आप क्या करेंगे, आप यहाँ से करेंगे बैक, ओके, और आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा एडिशनल सेटिंग्स का। उसके बाद आपको एक ऑप्शन दिखेगा एक्सेसिबिलिटी का। अब हो सकता है आपका कोई और फोन हो तो आपको आगे पीछे ये ऑप्शन कहीं दिख रहा हो तो आप ढूंढ लीजिएगा, ओके, या फिर ऊपर लिख करके सर्च कर लीजिएगा। एक्सेसिबिलिटी पे क्लिक करेंगे तो इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। आपको ऊपर एक विजन का ऑप्शन दिखेगा, आपको इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करते ही आपको एक ऑप्शन दिखाएगा कलर करेक्शन का, आप इस पे क्लिक करिए। हो सकता है आपके में गलती से आपसे ये ऑन हो गया हो, अब ये ऑन हो जाएगा और यहाँ पे अगर ये ग्रे स्केल सेलेक्ट हो जाएगा, सेलेक्ट कर रखा होगा आपने गलती से, तो आपको सब ब्लैक एंड व्हाइट दिखेगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं, ओके, पूरी स्क्रीन ब्लैक एंड व्हाइट है। तो आपको क्या करना है, आपको सिंपली इसको यूज कलर करेक्शन को बंद कर देना है। जैसे ही बंद करेंगे आपकी स्क्रीन सही हो जाएगी, ब्लैक एंड व्हाइट हट जाएगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।